तो क्वेश्चन 14 देख लीजिए। Given 3 log x plus half log y is equal to 2, express y in terms of x। ठीक है, देखिए ये जब भी ऐसे करके आपको नजर आएगा तो आपको समझ आना चाहिए कि इसमें थर्ड लॉ लगेगा। कौन सा? पावर लॉ। तो इसको आप कैसे लिखेंगे? Log x raised to power 3। समझ जी, ठीक है। उसी तरह जो सेकंड लिखा हुआ है उसमें भी पावर लॉ लगेगा, तो इसको कैसे लिखा जाएगा? Y raised to power half. बहुत बढ़िया, नहीं समझ में आया? कोई डाउट है? अब ये log of x cube plus log of five half, अब इस पे जो लगाएंगे वो लगाएंगे फर्स्ट रूल, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा? Log of x cube y half is equal to 2। नहीं समझ में आया भाई? समझ नहीं आ रहा? अरे लेफ्ट हैंड साइड जो है वो log x cube y raise to power half आपने रिड्यूस कर दिया, अब राइट हैंड साइड में सिर्फ 2 लिखा हुआ है। अब जैसे कि हमने क्वेश्चन 13 में डिटेल में समझा कि 10 रेज टू पावर 2 100 होता है, so log of 100 to the base 10 2 होता है। नहीं समझ में आया? तो लॉग ऑफ 100 2 के इक्वल होता है। कहने का मतलब कहीं पर भी 2 लिखा हुआ है, कहीं पर भी 2 लिखा हुआ है, क्या मैं इसको लॉग 100 लिख सकती हूँ? हाँ लिख सकती हूँ। जैसे मैं 1 को लॉग 10 लिख सकती हूँ, तो मैं 2 को लॉग 100 लिख सकती हूँ, मैं 3 को लॉग 1000 लिख सकती हूँ। नहीं समझ में आया? तो ये वाला जो लॉग है, log of something is equal to log of something. नहीं समझ में आया? तो something is equal to something. So x cube y half is equal to 100। मेरी बात नहीं समझ आई? अब थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिए, थोड़ा सा दिमाग पे जोर डालिए। ये जो वाई हाफ लिखा हुआ है, ये जो वाई हाफ लिखा हुआ है, ये एक्चुअल में आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। नहीं समझ में आया? मेरी बात नहीं समझ आ रही? अरे इंडाइसेस में किया है भैया, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि रूट वाई जो है वो 100 अपॉन एक्स क्यूब के इक्वल है। मित्रों नहीं समझ में आ रहा? Squaring both sides, squaring both sides, y जो है वो ten thousand upon x raise to power six के इक्वल है। मित्रों नहीं समझ में आया? ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी कम है। आपको इसलिए कराया जा रहा है ताकि जो रूल्स हैं वो आपको अच्छी तरह समझ आ जाए और आपको ये समझ आए कि लॉग, देखिए जो हमने कल सिलेबस देखा था उसमें लिखा था log and its uses, laws of log and its uses, तो ये उसके यूजेस हैं। तो लॉग की प्रॉपर्टीज कैसे यूज होती हैं वो आपको बताया जा रहा है। नहीं समझ में आया? जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे, जब तक देख देख के क्वेश्चंस नहीं करेंगे, क्वेश्चंस नहीं होने वाले, गारंटीड। मित्रों को डाउट है? ओके, इसके बाद आता है क्वेश्चन फिफ्टींथ और क्वेश्चन सिक्सटींथ। क्वेश्चन फिफ्टीन जो है वो तो मतलब एकदम दरिंदा है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बट क्वेश्चन सिक्सटीन जो है वो आसान है, ताकि आपका लॉग पे कोई भरोसा ना उठ जाए। इसलिए मैं पहले क्वेश्चन सिक्सटीन करूंगा जो थोड़ा इजी वाला है, सिक्सटीन आपको इजी लगेगा, उसके बाद क्वेश्चन फिफ्टीन करूंगा। समझ आया?